नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार वर्ष का अंतिम महीना फाल्गुन माह होता है। इस महीने को आनंद और उल्लास का महीना भी माना जाता है। ये महीना शुभ विवाह, मुंडन और गृह प्रवेश जैसे कार्यों के लिए बेहद शुभ माना जाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2024 में फाल्गुन माह कब है, कब शुरू और कब समाप्त होगा, अमावस्या कब है, पूर्णिमा कब है और माह के नियम क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फाल्गुन माह में जहां तक संभव हो सके शीतल या सामान्य जल से स्नान करना चाहिए। अनाज का प्रयोग कम से कम करें तथा अधिक से अधिक फल का सेवन करना चाहिए। कपड़े ज्यादा रंगीन और सुंदर धारण करने चाहिए तथा सुगंध का प्रयोग करना चाहिए। नियमित रूप से भगवान कृष्ण की उपासना करनी चाहिए, साथ ही पूजा में फूलों का विशेष प्रयोग करना चाहिए। माह में नशीली वस्तुओं और मांस मछली के सेवन से परहेज करना चाहिए। फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी को मां लक्ष्मी और मां सीता की पूजा का विधान है। वहीं फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को भगवान शिव की उपासना का महापर्व शिवरात्रि भी मनाई जाती है। धार्मिक मान्यता है कि फाल्गुन माह में ही चंद्रमा का जन्म हुआ था, इसलिए इस माह में चंद्रमा की पूजा का विशेष महत्व माना गया है। माह के समान ही फाल्गुन माह में भी दान का विशेष महत्व होता है। फाल्गुन माह में जरूरतमंद व्यक्तियों को अपनी क्षमता अनुसार शुद्ध घी, सरसों का तेल, मौसमी फल, अनाज, वस्त्र आदि का दान करना शुभ माना गया है। मान्यता है कि ऐसा करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। साथ ही पितरों के निमित्त तर्पण करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। साल 2024 में फाल्गुन माह का आरंभ होगा 25 फरवरी 2024 दिन रविवार को और समाप्ति होगी 25 मार्च 2024 दिन सोमवार को। फाल्गुन अमावस्या है 10 मार्च 2024 दिन रविवार को और फाल्गुन पूर्णिमा है 25 मार्च 2024 दिन सोमवार को। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।